नमस्कार मैं हूँ संगीता राय, पुर्वांचल एक्सपेस न्यूस के इस वेब पोर्टल में आपका स्वागत है। आईए देखते हैं हमारे समवादाता रामसकल यादव की अविशेश रिपोर्ट। आजमगर जिले के मेनगर थाना छेतर के गोपालकुर गाउं में खेत की मेड को लेकर दो पक्षों में हुए खुनी संगर्ष में एक युवक की मौत हो गई। वहीं दोनों पक्षों से आधा दर्जन लोग घायल हो गए जिनने उप्चार के लिए जिलाची की साले में भरती कराया गया है। तो गाउं में पंचायत बुलाई गई लेकिन दोनों पक्ष समत नहीं हुए जिसके बाद मंगलवार को इनकी सिकायत ठाने में हुई। इस बीच कहा सुनी हुई तो करवाई भी होगी। इधर पुलीस गुजरी और उधर देरात पुना दोनों पच्छामने सामने आ गए। जमकर लाठी डंडे इट पत्थर और राठ से एक दूसरे पर हमला बोल दिया गया। इस हमले में दोनों पच्छों से तीम महिलाओं समे आधा दर्जन लोग घायल हो गए। जिनने उपचार के लिए जिलाची की साले में भरती कराया गया। जहां उपचार के दौरान गुरुवार को गंबी रूप से घायल अंकित नामक युवक की मौत हो गई। तूचना के बाद पुलिस के आला अधिकारी भारी पुलिस फ अब लोग जाओ मैं कलमेड बनाओंगा। अब घास कर रही थे अपने खेत हुए। मेडी पे। उसका पुरा परिवार लड़की और मेरा रूप इसको मारी। तुम्हाई जगर के था इसको बचाया। बचा के आम लोग थाने पर बाग के गए। थाने पर रिपोर्ट लि इसमें कितने लोग घाल हुए है। पुलिस अदिछक प्रोफिसर तुम्हाई सिंग ने बताया कि दो पक्षो में मेरबंदी को लेकर मार्पीट हुई है जिसमें एक युवक की मौत हो गई है। मुकदमा दर्श किया जा रहा है और दोसियों के खिलाफ सक्त करवाई की जा है। उसमें मेर को लेकर के भीबाद हो गया। रात में लाठी डंडे से लोगों ने मार पीट की। आज सुबह में उसमें एक बेक्तिक्यू मुर्त हो गई है। उसमें मुकदमा कायम करके जो लोग दोसी हैं उनको जिल भीजाए। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए।